न्यायाधीश रंजन गोगोई का जन्म 18 नवंबर उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को असम के डिब्रूगढ़ में हुआ था। उनके पिता का नाम केशव गोगोई है और माता का नाम शांति देवी है। इनके पिता एक समाज सेवी थे। इन्होंने इतिहास विषय में दिल्ली विश्वविद्यालय के सेंट स्टीफेंस कॉलेज से अपनी स्नातक की पढ़ाई पूरी की है। अपनी कानूनी शिक्षा पूरी करने के बाद इन्होंने गुवाहाटी उच्च न्यायालय में अपनी वकालत शुरू की। 28 फरवरी 2001 को इन्होंने गुवाहाटी उच्च न्यायालय के न्यायाधीश का पद ग्रहण किया। 12 फरवरी 2011 को उन्हें पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश चुना गया। इसके बाद 23 अप्रैल 2013 को उन्हें सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के पद पर नियुक्त किया गया। उनकी कार्यकुशलता को देखते हुए राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 3 अक्टूबर 2018 को उन्हें भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के पद पर नियुक्त किया। वर्तमान में वे भारत के मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्यरत हैं। वे भारत के सर्वोच्च न्यायालय के ऐसे छियालीसवें न्यायाधीश हैं जिन्होंने अपनी संपत्ति का ब्यौरा सार्वजनिक किया, जिसके मुताबिक उनके पास एक भी कार नहीं है। वे किसी तरह के धूम्रपान नहीं करते, वे सरल जीवन जीते हैं। उन्हें अदालत में अपनी सख्त आचरण के लिए जाना जाता है। फिलहाल वे सर्वोच्च न्यायालय में अयोध्या मामले की सुनवाई कर रहे हैं। यह है न्यायाधीश रंजन गोगोई का जीवन परिचय।